सब्सक्राइब कीजिए mittal's education point, educational video सबसे पहले देखने के लिए।
So hey guys, this is me Dr. Sahil Mittal, and in this video lecture we are gonna to discuss about Roods approach. So let's get started. So exactly जो roods approach है वो डिज़ाइन किसने की थी, मतलब roods approach को हमें समझने से पहले ये पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली ये डिज़ाइन किसने की थी और इसके पीछे की मेन हिस्ट्री क्या है। तो जो roods approach है ये एक साइंटिस्ट थे margaret roods, उनके थ्रू ये डिज़ाइन की गई थी 1956 में। अब जो roods approach है वो मेनली काम किस पे करती है, हम समझें तो बाद में कि roods approach होती क्या है, पर हमें ये पता होना चाहिए कि जो roods approach है वो काम कैसे करती है हमारी बॉडी पे। तो इसको समझने के लिए आपको पता होना चाहिए मस्कुलोस्केलेटल यूनिट्स क्या होती है। हमारी बॉडी में जो भी मूवमेंट होती है या फिर जो पोस्चर हम मेंटेन करते हैं, ये सब कंट्रोल किया जाता है हमारी बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट मस्कुलोस्केलेटल यूनिट्स के थ्रू। अब मस्कुलोस्केलेटल यूनिट्स के अंदर काफ़ी सारे एंजाइम्स होते हैं और साथ साथ में काफ़ी सारे फाइबर्स भी पाए जाते हैं। तो roods approach मेनली हमें क्या बताती है कि वो जो मस्कुलोस्केलेटल यूनिट्स के फाइबर्स होते हैं हम उनको खुद से कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। मतलब अगर कोई फाइबर्स इनिबिशन में गए हुए हैं तो हम उन्हें फैसिलिटेट कैसे कर सकते हैं, या फिर अगर फाइबर्स फैसिलिटेशन में गए हुए हैं तो हम उन्हें इनिबिट कैसे कर सकते हैं। तो सपोज एक एग्जांपल लेके चलते हैं। सपोज कीजिए कोई भी मसल स्पाज्म में गई हुई है। अब स्पाज्म में अगर कोई मसल गई हुई है तो उसका मतलब क्या है कि वो फैसिलिटेशन में है, हमें स्पाज्म को कम करना होगा, तो हम उसके अंदर इनिबिटरी जो अप्रोच है वो यूज़ करेंगे। तो मतलब roods approach के थ्रू हम फैसिलिटेशन भी कर सकते हैं किसी भी फाइबर का और हम इनिबिशन भी कर सकते हैं। तो मसल फाइबर्स का जो कंट्रोल है, या तो उनको फैसिलिटेशन करना है या इनिबिशन करना है, वो हमारे हाथ में हो जाता है। अब जो roods approach है जब सबसे पहले डिस्क्राइब की गई थी तो ये एक सेरेब्रल पाल्सी के पेशेंट को ट्रीट करने के लिए हेल्प में लाई गई थी। मतलब सबसे पहले हमने सेरेब्रल पाल्सी का जो पेशेंट है उसका ट्रीटमेंट किया था roods approach के थ्रू। बट आज के टाइम में काफ़ी सारी न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस और अदर कंडीशंस है जो कि हम roods approach के थ्रू ट्रीट कर सकते हैं। जैसे कि डिफरेंट डिफरेंट न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस में हम roods approach का यूज़ कर सकते हैं, रूमेटॉइड अर्थराइटिस की कंडीशन में हम यूज़ कर सकते हैं, ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन में भी यूज़ कर सकते हैं, सॉफ्ट टिश्यू इंजरी के टाइम भी हम roods approach का यूज़ कर सकते हैं। सो roods approach के का मेन जो ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव क्या है? अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये इनिबिशन में भी हेल्प करती है और ये फैसिलिटेशन में भी हेल्प करती है। तो ये क्या है, हमारा जो मोटर कंट्रोल होता है बॉडी का उसको गेन करने में हेल्प करती है। मोटर कंट्रोल को बढ़ाने में नहीं करती, उसको गेन करने में। मतलब अगर हमारा एक्साइट है तो उसको वापस से कम करने में, या फिर अगर हमारा कम है तो उसको ज़्यादा करने में ये हेल्प कर सकती है। अब मोटर कंट्रोल या मोटर मूवमेंट क्या होती है? हमारी बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की मूवमेंट्स होती है जो कि मसल्स के थ्रू करवाई जाती है। अब वो जो मसल्स की मूवमेंट होती है उसे हम मोटर मूवमेंट कहते हैं। जो स्किन पे हम स्किन पे आ, स्टिमुलस देते हैं वो हमारे क्या होता है, सेंसरी स्टिमुलस होता है, बट जो मसल्स के थ्रू मूवमेंट होती है वो हमारे क्या होता है, मोटर मूवमेंट होती है। तो जो हमारे मोटर कंट्रोल होता है उसके कुछ एक स्टेजेस जो roods थे उन्होंने बताई थी कि मोटर कंट्रोल कुछ एक स्टेजेस के अंदर होता है। तो इसके अंदर जो हमारी सबसे पहली स्टेज होती है वो होती है रिफ्लेक्स मोबिलिटी, देन होती है स्टेबिलिटी, देन होती है mobility superimposed on stability and then होती है स्किल। सबसे पहले हम बात करते हैं रिफ्लेक्स मोबिलिटी की। रिफ्लेक्स मोबिलिटी मेनली क्या होती है? अब सपोज कीजिए कोई भी बच्चा है, कोई भी चाइल्ड है, क्या करता है जब वो स्टार्टिंग में बर्थ होता है उसका, तो खुद से तो वो सारी मसल्स को कंट्रोल नहीं कर सकता ना, मेनली खुद से तो सारी मूवमेंट्स नहीं कर सकता वो। वो जो बच्चा होता है उसके अंदर सिर्फ प्रिमिटिव रिफ्लेक्सेस देखने को मिलते हैं। मतलब हम कोई भी स्टिमुलाई देंगे, उस स्टिमुलाई के रिस्पॉन्स में वो रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्स मूवमेंट करेगा, जिसके थ्रू क्या होता है वहाँ पे मूवमेंट आती है। तो इसका मतलब क्या है कि पर्पसफुली कोई भी मूवमेंट करने से पहले जो चाइल्ड होता है वो क्या करता है, रिफ्लेक्सिवली मूवमेंट करना स्टार्ट करता है। तो इसका मतलब क्या है कि अगर हमें कोई भी मूवमेंट पर्पसफुली करवानी है पेशेंट से, तो पहले रिफ्लेक्सिव मूवमेंट हमें चेक करनी होगी कि पेशेंट सही कर रहा है या नहीं कर रहा। देन हमारा इसके बाद में जो दूसरा स्टेज आता है वो होता है स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी का मतलब क्या होता है, अगर पेशेंट को अपना कोई भी, जैसे सपोज कीजिए हैंड है, अगर अपने पेशेंट को अपने हैंड को यूज़ करना होगा तो अब हैंड क्या है, हैंड हमारे शोल्डर से अटैच है, वो ट्रंक से अटैच है, है ना। तो मतलब ये एक बायोमैकेनिकली अटैचमेंट है, मतलब हमारी बॉडी का हर एक पार्ट दूसरे पार्ट से अटैच है बायोमैकेनिकली, ठीक है। तो अगर हमें हमारे हैंड की मूवमेंट अच्छी करनी है तो हमें उसके लिए क्या ध्यान में रखना होगा, हमें उसके लिए ध्यान में रखना होगा कि जो पेशेंट की ट्रंक है, जो पेशेंट का शोल्डर है और जो पेशेंट की नेक है, उनके अंदर स्टेबिलिटी अच्छी हो। अगर पेशेंट के इन कंपोनेंट्स के अंदर अच्छी स्टेबिलिटी नहीं होगी तो जो पेशेंट के शोल्डर की मूवमेंट है वो भी अच्छे से नहीं हो पाएगी। देन जो हमारा थर्ड, अ, स्टेज आती है वो होती है mobility superimposed on stability. Mobility superimposed on stability का मतलब क्या है कि अगर पेशेंट को अपना हैंड या फिर अपनी कोई भी मूवमेंट पर्पसफुली यूज़ करनी है, जैसे कि पेशेंट को अपने फेस को टच करना है अपने हैंड से, तो उसके लिए उसके जितने भी जॉइंट्स हैं उन जॉइंट्स के अंदर अच्छी स्टेबिलिटी होनी चाहिए। सपोज कीजिए मैं पेशेंट हूँ और मुझे मेरे फेस को टच करना है, ये मेरे फेस को टच करना है, तो अब इसके लिए मेरे हर एक जॉइंट की स्टेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए। आप ऊपर से लग जाइए, शोल्डर जॉइंट की स्टेबिलिटी होनी चाहिए, एल्बो जॉइंट की, रिस्ट जॉइंट की, मेटाकार्पोफेलेंजियल जॉइंट, मतलब हर एक जॉइंट अच्छे से स्टेबल होना चाहिए, तभी मैं एक पर्पसफुल मूवमेंट को अच्छे तरीके से कर पाऊंगा। देन जो लास्ट में स्टेज आती है वो होती है हमारी स्किल। अब एंडिंग में जब पेशेंट क्या होता है जो स्किलफुल मूवमेंट्स करता है, जैसे कि कॉम्बिंग, ईटिंग, ड्रेसिंग, ये क्या है उसकी स्किलफुल मूवमेंट्स होती है जो कि वो अपने ए डी एल्स में, एक्टिविटीज़ ऑफ डेली लिविंग्स में करता है। तो लास्ट में ये आती है। सबसे पहले हमें पेशेंट की रिफ्लेक्स मोबिलिटी को अच्छा करना होगा, उसके बाद ही तो वो पर्पसफुल एक्टिविटी कर पाएगा। उसके बाद में जो उसकी बायोमैकेनिकल अटैचमेंट्स है उनकी स्टेबिलिटी को मेंटेन करना होगा, जैसे कि ट्रंक हो गया, शोल्डर हो गया, नेक हो गया।
देन उसके बाद में हमें जो जैसे हैंड से फेस को टच करना है तो हैंड के अंदर जितने भी जॉइंट्स हैं उन सब जॉइंट्स की जो स्टेबिलिटी है उनको मेंटेन करना होगा। और एंडिंग में जो पेशेंट है पेशेंट के अंदर स्किलफुल मूवमेंट्स को डेवलप करना होगा, जैसे कि कॉम्बिंग, ईटिंग, खाना खाना या ड्रेसिंग, कैसी भी जो स्किलफुल एक्टिविटीज़ है उन्हें डेवलप करना होगा। अब roods ने हमें कहा क्या था और इस अप्रोच के अंदर roods ने कहा था कि अगर हम किसी डर्मेटोम को स्टिमुलेट करते हैं, आपको इससे पहले पता होना चाहिए डर्मेटोम क्या होते हैं और मायोटोम्स क्या होते हैं। मायोटोम्स वो नर्व फाइबर्स होते हैं जो कि मेनली स्पाइनल कॉर्ड से निकलते हैं और डिफरेंट डिफरेंट मसल्स को सप्लाई करते हैं हमारी बॉडी में। और डर्मेटोम वो नर्व फाइबर्स होते हैं जो कि मेनली स्किन को सप्लाई करते हैं, ठीक है। तो अब roods ने, और आपको इनके लेवल्स के बारे में भी पता होना चाहिए। आप इसके, आप इनके जो लेवल्स हैं डिफरेंट डिफरेंट मायोटोम्स किस मसल को सप्लाई कर रहे हैं या डर्मेटोम्स किस एरिया को सप्लाई कर रहे हैं, ये आप नेट पे जाके देख सकते हैं। तो आपको अगर roods approach का कॉन्सेप्ट समझना है तो आपको डर्मेटोम एंड मायोटोम काफ़ी अच्छे से पता होने चाहिए। तो roods ने कहा था कि अगर हम किसी डर्मेटोम को स्टिमुलेट करते हैं तो वहाँ पर जो मायोटोम है उसके अंदर भी रिस्पॉन्स आना स्टार्ट होगा। एग्जाम्पल के थ्रू समझाते हैं, आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। सपोज कीजिए हमारी बाइसेप्स है, ये हमारी बाइसेप्स मसल है। बाइसेप्स मसल का ऊपर का जो डर्मेटोम है, डर्मेटोम मतलब जो ये ऊपर की स्किन है बाइसेप्स मसल की, वो मेनली सी फाइव डर्मेटोम से सप्लाई होती है। मतलब बाइसेप्स तो मसल है, बाइसेप्स मसल के ऊपर जो स्किन है वो सी फाइव डर्मेटोम के थ्रू सप्लाई होती है। तो अगर हम जो स्टिमुलस है वो स्किन के ऊपर देंगे, जो बाइसेप्स के ऊपर स्किन है उसके ऊपर अगर हम स्टिमुलस देंगे तो जो एक्शन है वो बाइसेप्स करेगी। मतलब बाइसेप्स का क्या क्या काम होता है, मेनली फ्लेक्शन एट एल्बो। तो अगर हम कोई भी स्टिमुलस बाइसेप्स के ऊपर जो डर्मेटोम है, मतलब जो स्किन है, मतलब सी फाइव डर्मेटोम के ऊपर कोई भी हम स्टिमुलस देंगे तो जो एक्शन होएगा वो क्या होगा, फ्लेक्शन हमें देखने को मिलेगा। अब वो फ्लेक्शन इनिबिट भी हो सकता है, वो हमारा फैसिलिटेट भी हो सकता है, वो तो डिपेंड करता है हम कौन सा, कौन सी अप्रोच यूज़ कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि अगर हमें किसी मायोटोम को स्टिमुलस करना है और हम डायरेक्टली किसी मायोटोम को स्टिमुलाई नहीं दे सकते, तो हम वहाँ पर जो डर्मेटोम है डर्मेटोम को स्टिमुलस देते हैं, जिसके थ्रू जो हमें रिस्पॉन्स मिल रहा है वो मेनली क्या होता है, हमें मायोटोम मतलब जो मसल है उस डर्मेटोम के नीचे उससे मिलता है। देन हम बात करते हैं roods approach के प्रिंसिपल की। सो एग्जैक्टली प्रिंसिपल्स क्या है रूड अप्रोच का। जो इसका पहला प्रिंसिपल है वो है normalization of tone, second one is ontogenic developmental sequence, third is purposeful movement and last one is repetition of movement. इनको एक एक करके हम अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं। सबसे पहले होता है नॉर्मलाइजेशन ऑफ टोन का। नॉर्मलाइजेशन ऑफ टोन का क्या मतलब है कि अगर हम अलग अलग, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, अगर हम अप्रोप्रिएट सेंसरी स्टिमुलस का यूज़ करते हैं, सेंसरी स्टिमुलस का क्या मतलब है कि हम डर्मेटोम को स्टिमुलस देते हैं या फिर जो स्किन है स्किन को स्टिमुलस दे रहे हैं, तो अगर हम एक अप्रोप्रिएट सेंसरी स्टिमुलस को यूज़ कर रहे हैं तो हम वहाँ पर डिजायर्ड मस्कुलर रिस्पॉन्स ला सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी मैंने आपको बाइसेप्स का एग्जाम्पल लेके बताया था। बाइसेप्स में क्या हो रहा था, बाइसेप्स के जो ऊपर की स्किन है वो सी फाइव डर्मेटोम के थ्रू सप्लाई हो रही है। अगर हम उस स्किन के ऊपर कोई भी स्टिमुलस दे रहे हैं तो एक्शन तो बाइसेप्स मसल का दिख रहा है ना, फ्लेक्शन ऑफ एल्बो कम हो सकती है, ज़्यादा हो सकती है, वो तो डिपेंड करता है हम कौन सी टेक्निक का यूज़ कर रहे हैं। तो मतलब बाइसेप्स की हम इस टेक्निक के थ्रू टोन इंक्रीज भी कर सकते हैं और टोन डिक्रीज भी कर सकते हैं। फॉर सपोज कीजिए बाइसेप्स की जो टोन है वो डिक्रीज है, कम है, तो अगर हमें बाइसेप्स की टोन को इंक्रीज करना होगा तो हमें फैसिलिटेशन जो अप्रोच है वो यूज़ करनी होगी। कहाँ पे? बाइसेप्स के ऊपर जो स्किन है उस स्किन के ऊपर हमें roods की फैसिलिटेशन जो अप्रोच है उसको यूज़ करके बाइसेप्स की जो टोन है उसको इंक्रीज करना पड़ेगा। और इसी के अपोजिट साइड अगर बाइसेप्स की जो टोन है वो पहले से ही ज़्यादा है और हमें उसकी टोन को कम करना है तो हम वहाँ पे जो इनिबिशन अप्रोच है roods की उसको यूज़ करके उसकी जो टोन है उसको कम भी कर सकते हैं। तो मेनली इसका मतलब वही है कि हम जो डर्मेटोम है उसके ऊपर अगर सेंसरी स्टिमुलस देते हैं तो उसके थ्रू क्या हो सकता है, हम उस मसल की टोन को इंक्रीज भी कर सकते हैं, उस टोन को डिक्रीज भी कर सकते हैं, मतलब नॉर्मल ला सकते हैं। Then जो हमारा सेकंड प्रिंसिपल है वो है ontogenic developmental sequence. Ontogenic developmental sequence का मतलब क्या है, इसके अंदर roods ने कहा था कि हमारी बॉडी में चाहे कोई भी सेंसरी कंट्रोल हो या चाहे कोई मोटर कंट्रोल हो, वो हमेशा स्टेप वाइज होते हैं। ऐसा नहीं होता कि बच्चा बर्थ लेता है, बर्थ के साथ में उसके अंदर सारे जो मोटर कंट्रोल्स या सेंसरी कंट्रोल्स है वो आ जाते हैं, ऐसा कभी नहीं होता। जो बच्चा है उसके अंदर धीरे धीरे जो मोटर कंट्रोल्स होते हैं वो डेवलप होना स्टार्ट होते हैं। तो roods ने ये कहा था कि कोई भी पेशेंट है, हमें उसका करंट लेवल ऑफ डेवलपमेंट देखना पड़ेगा कि पेशेंट कौन से लेवल ऑफ डेवलपमेंट पे है, देन उसके बेसिस पे हमें स्टेप वाइज ऊपर बढ़ना होगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसा कि मैंने आपको ऑब्जेक्टिव में बताया था कि पहले रिफ्लेक्सिक मूवमेंट आनी स्टार्ट होती है, देन वहाँ पे स्टेबिलिटी आनी स्टार्ट होती है ट्रंक, नेक, शोल्डर में। उसके बाद में क्या होता है कि जो हमारे हैंड है, हैंड के डिफरेंट डिफरेंट जॉइंट्स के अंदर स्टेबिलिटी आनी स्टार्ट होती है और एंडिंग में स्किलफुल मूवमेंट्स करना स्टार्ट कर रहा है पेशेंट। तो एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल अगर पेशेंट स्टेबिलिटी वाले लेवल पे है कि पेशेंट की ट्रंक, नेक और जो शोल्डर है वहाँ पे स्टेबिलिटी है और पेशेंट का जो हैंड है वहाँ पे स्टेबिलिटी नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है, तो हम स्टेबिलिटी से अपर लेवल पर जाएंगे, मतलब mobility super imposed on stability. इसका मतलब क्या है कि जो पेशेंट के हम क्या करेंगे, जो भी हैंड की मूवमेंट्स है उनके अंदर क्या है, उनके अंदर हम क्या कर, क्या करना स्टार्ट करेंगे, डेवलपमेंट लानी स्टार्ट करेंगे, उनके अंदर हैंड के जॉइंट्स के अंदर स्टेबिलिटी लानी स्टार्ट करेंगे। और ऐसा नहीं है कि हम स्टेबिलिटी से डायरेक्ट स्किलफुल मूवमेंट्स के ऊपर जंप कर जाएंगे, इससे फिर पेशेंट ट्रीट नहीं होगा जल्दी से, हमें स्टेप वाइज चलना होगा। पेशेंट स्टेबिलिटी, पेशेंट की ट्रंक, नेक और शोल्डर में स्टेबिलिटी है, ठीक है, उसके बाद में हमें जो पेशेंट के हैंड के डिफरेंट डिफरेंट जॉइंट्स हैं वहाँ पर स्टेबिलिटी लानी होगी और उसके बाद में हम पेशेंट को क्या है स्किलफुल मूवमेंट्स कराना स्टार्ट करेंगे। तो पहला दूसरा पॉइंट समझ में आ गया ऑन्टोजेनिक डेवलपमेंटल सीक्वेंस का, कि अगर पेशेंट की जो बॉडी है या फिर किसी भी पर्सन की बॉडी है उसके अंदर जो मोटर कंट्रोल या डेवलपमेंट होती है वो एक स्टेप वाइज तरीके से होती है, एक सीक्वेंस से होती है। तो हमें पेशेंट के करंट लेवल ऑफ डेवलपमेंट को देखते हुए एक हायर लेवल ऑफ डेवलपमेंट पे पेशेंट को लेके जाना होता है और हम किसी एक सीक्वेंस को बीच में जंप भी नहीं करते हैं। देन हमारा जो थर्ड पॉइंट है roods का वो है पर्पसफुल मूवमेंट। पर्पसफुल मूवमेंट्स का क्या मतलब है? roods ने इसके अंदर कहा था कि हम पेशेंट को कोई एक ऐसी एक्टिविटी करने के लिए कहते हैं जो कि पेशेंट को काम तो आती है एडीएल के अंदर, पर्पसफुल होती है वो, और वो क्या करती है, जो हमें मूवमेंट चाहिए वो मूवमेंट भी ला के देती है। फॉर एग्जाम्पल, पेशेंट के पास में फ़ोन पड़ा है और हम क्या है उसके ऊपर कॉल करते हैं और पेशेंट को कहते हैं फ़ोन कॉल पिक करने के लिए, फ़ोन को कान पे लगाने के लिए। अब पेशेंट क्या कहेगा, फ़ोन को उठाएगा और अपने कान पर लगाना स्टार्ट करेगा। तो अब इसके थ्रू क्या है, उसके हर एक जॉइंट के अंदर स्टेबिलिटी मेंटेन हो रही है और मूवमेंट्स होनी स्टार्ट हो रही है। तो इसके अंदर जब वो अपने कान पे लगाएगा फ़ोन को तो उसके जो हर एक जॉइंट के अंदर क्या है, मूवमेंट होनी स्टार्ट होगी और जो हमें एग्जैक्ट मूवमेंट चाहिए पेशेंट के उस ऑर्गन के अंदर मेनली वो मूवमेंट आनी भी स्टार्ट हो जाएगी। तो पर्पसफुल मूवमेंट का मतलब क्या है कि हम पेशेंट को एक पर्पसफुल मूवमेंट करने के लिए कहते हैं जिसके थ्रू हमें जो डिजायर्ड मूवमेंट है वो मिल जाती है। जैसे कि अगर हमें एल्बो की फ्लेक्शन चाहिए तो कॉल करेंगे, पेशेंट फ़ोन को उठाएगा और अपने कान पर लगाएगा, तो क्या है वहाँ पे एल्बो की भी फ्लेक्शन हो रही है। तो मतलब क्या है कि किसी पर्पसफुल एक्टिविटी के थ्रू जो पेशेंट की मूवमेंट है वो होनी स्टार्ट हो रही है। देन जो फोर्थ पॉइंट है वो है रिपीटिशन ऑफ मूवमेंट। अब हमने पेशेंट को कॉल किया, पेशेंट ने वो फ़ोन उठाया और अपने कान पर लगाया सिर्फ एक बार, ठीक है। उसका मतलब ये तो नहीं है कि एक बार लगा लिया तो पेशेंट का पेशेंट बिल्कुल ठीक हो गया। उसको जो वो मूवमेंट है वो रेगुलर करनी पड़ेगी, मतलब उस मूवमेंट को रिपीट करना पड़ेगा काफ़ी बार, काफ़ी लंबे टाइम तक उसको रिपीट करना पड़ेगा, तभी तो वो मूवमेंट आएगी ना, तभी पेशेंट सीखेगा उस मूवमेंट को करना। तो इसके लिए क्या है कि हमें उस मूवमेंट को बार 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 रिपीट कराना पड़ता है ताकि पेशेंट उसको सीख जाए अच्छे से। अब इसका एग्जाम्पल मैंने लिखा हुआ है लर्निंग टू राइड बाईसाइकिल या फिर bicycle, learning to ride bicycle. अब इसमें क्या है कि कोई भी बच्चा है, बच्चे को हम साइकिल पे बिठाते हैं और उसे साइकिल चलाने के लिए फर्स्ट टाइम कहते हैं। तो फर्स्ट टाइम जो बच्चा है वो साइकिल को नहीं चला पाता, वो गिर जाएगा। वो दो बार, पाँच बार, दस बार, बीस बार या तीस बार प्रैक्टिस करेगा साइकिल की, तब जाकर वो उस साइकिल को चलाना सीखेगा। तो इसका मतलब क्या है कि वो बार बार रिपीट कर रहा है उसको। तो रिपीटिशन ऑफ मूवमेंट हमें कराते रहना पड़ता है पेशेंट को, ताकि वो जो मोटर लर्निंग है वो पेशेंट अच्छे तरीके से सीख जाए। तो मैंने आपको चार यहाँ पे पॉइंट्स बताए। पहला है normalisation of tone. Normalisation of tone के अंदर मैंने क्या बताया कि जो पेशेंट है, पेशेंट के मसल्स के अंदर जो टोन है हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं, हम उसको इंक्रीज भी कर सकते हैं, डिक्रीज भी कर सकते हैं। कैसे? वहाँ पे अप्रोप्रिएट सेंसरी स्टिमुलस देके। देन हमारा सेकंड पॉइंट है ऑन्टोजेनिक डेवलपमेंटल सीक्वेंस। इसका मतलब क्या है कि जो पेशेंट है उसकी बॉडी के अंदर जो भी मोटर कंट्रोल आ रहा है या डेवलपमेंट हो रही है वो स्टेप वाइज होती है। तो हमें पेशेंट की करंट लेवल ऑफ डेवलपमेंट को देखते हुए ऊपर और जो फर्दर स्टेप्स है वो लेने पड़ते हैं। हम यहाँ पे सीक्वेंस जो चल रहा है उसको जंप भी नहीं कर सकते, हम क्या है हायर लेवल ऑफ कंट्रोल पे या हायर लेवल ऑफ डेवलपमेंट पे लेके जाते हैं पेशेंट को। देन हमारा जो थर्ड आता है वो होता है पर्पसफुल मूवमेंट। यहाँ पे पेशेंट को हम क्या है कोई एक पर्पसफुल एक्टिविटी करने के लिए कहते हैं, जैसे कि फ़ोन कॉल को पिक करने के लिए कहते हैं, जिसके थ्रू हमारी जो डिजायर्ड मूवमेंट पैटर्न है वो पेशेंट करने लग जाता है, for example flexion of elbow.
देन जो हमारा फोर्थ होता है वो होता है repetition of movement. Repetition of movement का मतलब क्या है कि अगर हमें पेशेंट को कोई एक मूवमेंट सिखानी है तो वो मूवमेंट हम मेनली क्या है रिपीट करवाते हैं पेशेंट से बार बार, ठीक है। जैसे कि अगर हमें साइकिल बच्चे को चलाना सिखाना है तो बच्चे को क्या है हम उसको तीस चालीस बार क्या है काफ़ी बार उसको प्रैक्टिस करवाएंगे तभी तो वो साइकिल चलाना सीखेगा ना। तो ये मेनली roods के चार प्रिंसिपल हैं। अब roods की ऑन्टोजेनिक सीक्वेंस की बात करते हैं। रूड ने मेनली जो अपने ऑन्टोजेनिक सीक्वेंस है इनको दो कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया था। जैसे कि जो पहली कैटेगरी है वो है मोटर डेवलपमेंटल सीक्वेंस एंड जो दूसरी कैटेगरी है वो है वाइटल फंक्शन सीक्वेंस। अब ऑन्टोजेनिक सीक्वेंस क्या है? ऑन्टोजेनिक सीक्वेंस का मतलब क्या है कि वो सीक्वेंस जिसके अंदर जो हमारी बॉडी है वो डेवलप कर रही है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ भी बताया था कि हमारी बॉडी क्या है स्टेप वाइज डेवलपमेंट करती है, मतलब एक सीक्वेंस में डेवलप करती है। तो ऑन्टोजेनिक सीक्वेंस मेनली क्या होता है, वो सीक्वेंस होता है जिसके अंदर हमारी बॉडी के अंदर जो डेवलपमेंट है या मोटर कंट्रोल है वो एक स्टेप वाइज तरीके से डेवलप कर रहे हैं। तो roods ने इसको दो टाइप में डिवाइड कर दिया, पहला है मोटर डेवलपमेंटल सीक्वेंस और दूसरा है वाइटल फंक्शन सीक्वेंस। अब इसका एग्जाम्पल लेके समझाते हैं। अब सपोज कीजिए कोई एक फिश है, ठीक है, वो फिश सबसे पहले क्या होगी, एम्ब्रियो फॉर्म में होगी, एम्ब्रियो से फिर वो लार्वा में जाएगी, देन वो जुवेनाइल फिश बनेगी, then adult fish and then eggs देगी। तो ये एक सीक्वेंस है, पहले embryo, then larva, then juvenile fish, then adult fish, then egg देगी वो। ऐसा तो नहीं है ना कि एम्ब्रियो डायरेक्ट ही अडल्ट फिश बन जाएगा, बीच में और स्टेज आएगी ही नहीं। तो इसी तरीके से हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है, हर एक मोटर कंट्रोल और हर एक डेवलपमेंट एक सीक्वेंस के थ्रू चलते हैं। अगर बीच में हम किसी भी सीक्वेंस को ब्रेक कर देते हैं तो वो मोटर कंट्रोल या वो डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो पाता। अब जो roods है, roods ने roods ने ऑन्टोजेनिक सीक्वेंस को मेनली दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, that is motor developmental sequence and vital function sequence. पहले हम बात करते हैं मोटर डेवलपमेंटल सीक्वेंस की, और ये इंपॉर्टेंट है। जो वाइटल फंक्शन सीक्वेंस है वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन आप मोटर डेवलपमेंटल सीक्वेंस पे फोकस कीजिए। मोटर डेवलपमेंटल सीक्वेंस में जो पहला आता है वो होता है supine withdrawal, then roll over, then pivot prone position, then neck co contraction, then prone on elbow, then quadruped and ending में आता है हमारा स्टैंडिंग। अब मैंने आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में एक बात बताई थी, ये ऑन्टोजेनिक डेवलपमेंटल सीक्वेंस में मैंने आपको बताया था कि सीक्वेंस वाइज चलता है। तो अब यहाँ पे देखिए सीक्वेंस वाइज पहले स्टेप सुपाइन विड्रॉल, बच्चा जब बर्थ लेता है तो उस टाइम सबसे पहले क्या होता है, वो फ्लैक्स पोजीशन में होता है, देन रोल करना सीखता है, देन पाइवोट प्रोन पोजीशन में आता है। तो ये एक सीक्वेंस है यहाँ पे। अब हम इसको पेशेंट के ऊपर कैसे अप्लाई करेंगे, सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो होता है यहाँ पे सुपाइन विड्रॉल। सुपाइन विड्रॉल में मेनली क्या होता है, अब सुपाइन विड्रॉल पोजीशन में जो पेशेंट या जो चाइल्ड होता है वो मेनली टोटल फ्लैक्स पोजीशन के अंदर होता है।
ये देखिए जो ये इमेज है, इस इमेज में जो ये चाइल्ड है ये कंप्लीटली फ्लैक्स पोजीशन के अंदर होता है। तो अब आपको क्या दिख रहा है इसके अंदर, इसके अंदर जो इसकी ट्रंक है वो कंप्लीट फ्लेक्शन में गई हुई है, मतलब जो इसकी बॉडी का पोस्चर है चाइल्ड की वो कंप्लीट फ्लेक्शन पोजीशन है ना। तो अब आप इससे देख सकते हैं जो सुपाइन विड्रॉल पोजीशन होती है इसमें कंप्लीट फ्लेक्शन होती है। तो ये जो पोजीशन है या फिर ये जो सीक्वेंस है ये हम किस पेशेंट में, अ, मेनली प्रेफर करते हैं, ये उन पेशेंट्स के अंदर प्रेफर किया जाता है जिनके अंदर जो फ्लेक्शन पोजीशन है वो अटेन नहीं कर पा रहे, मतलब फ्लेक्सर मसल्स की वीकनेस है और जो एक्सटेंसर मसल्स है उनकी स्पास्टिसिटी है। ठीक है, अगर एक्सटेंसर मसल की स्पास्टिसिटी है तो जो पेशेंट की पोजीशन होगी वो एक्सटेंशन पोजीशन में होएगी, है ना। तो हम यहाँ पे जो ये फ्लेक्शन पोजीशन वाला जो सीक्वेंस है वो अडॉप्ट करेंगे ताकि जो पेशेंट की, अ, एक्सटेंसर मसल्स की स्पास्टिसिटी है वो ब्रेक हो सके और फ्लेक्शन मसल्स में स्ट्रेंथ आ सके। तो सबसे पहला हमारा सुपाइन विड्रॉल पोजीशन है। इसके अंदर क्या होता है कि पेशेंट को हम कंप्लीट फ्लेक्स पोजीशन के अंदर लेके आते हैं, क्योंकि अब इसके अंदर क्या है कि पेशेंट के एक्सटेंसर मसल्स की स्पास्टिसिटी है जिसकी वजह से जो पेशेंट का पोस्चर है वो एक्सटेंशन में है। तो अगर हम यहाँ पे फ्लेक्स पोजीशन वाला जो सीक्वेंस है सुपाइन विड्रॉल पोजीशन अटेन करवाएंगे तो जो एक्सटेंसर स्पास्टिसिटी है वो ब्रेक हो जाएगी और जो फ्लेक्शन है वहाँ पे क्या है फ्लेक्सर मसल्स के अंदर स्ट्रेंथनिंग आनी स्टार्ट होगी। Then जो सेकंड पॉइंट आता है वो होता है हमारा roll over. Roll over position में मेनली पहले इसका डायग्राम देख लीजिए, आपको इससे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। ये रोल ओवर पोजीशन का, अ, इमेज है। तो रोल ओवर पोजीशन में मेनली क्या होता है, हम रोल ओवर पोजीशन में मेनली जो ट्रंक मसल्स होती है उनको एक्टिवेट करते हैं। ट्रंक मसल्स को एक्टिवेट करने से मेनली क्या होता है कि पेशेंट को रोलिंग में आसानी होती है। अब ये हम किन पेशेंट्स के अंदर, अ, रिकमेंड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने पहला पॉइंट तो आपको बता ही दिया रोलिंग डेवलप करने में, मतलब जो पेशेंट रोल नहीं हो सकते, ठीक है, उनके अंदर अगर हम ट्रंक मसल्स को एक्टिवेट करेंगे तो वो रोलिंग करने में उनको क्या है आसानी होगी। Then A T N R response, बच्चे के अंदर, अ, जो अगर आपने प्रिमिटिव रिफ्लेक्स पढ़े होंगे तो वहाँ पे होता है A T N R response, जिसकी फुल फॉर्म होती है asymmetric tonic neck reflex. A T N R में मेनली क्या होता है कि जो चाइल्ड होता है, चाइल्ड जिस तरफ नेक, मान लो नेक वो राइट साइड में अपनी घुमा रहा है, तो राइट साइड में नेक घुमाएगा तो राइट साइड में जो उसके हैंड और जो लेग है वो मेनली एक्सटेंसर्स में चले जाएंगे और जो लेफ्ट साइड के हैं वो मेनली फ्लेक्शन में चले जाएंगे। तो ये है एसिमेट्रिक टॉनिक नेक रिफ्लेक्स। अगर हमें बच्चे में A T N R response को डेवलप करना है या फिर अगर किसी पेशेंट के अंदर हमें रोलिंग मूवमेंट को डेवलप करना है तो हम वहाँ पे क्या करेंगे, ट्रंक मसल्स को एक्टिवेट करेंगे जिसके थ्रू ये मूवमेंट्स पेशेंट के अंदर होनी स्टार्ट हो जाएगी। Then हम यहाँ पे हमारा जो थर्ड पॉइंट होता है वो होता है pivot prone position. Pivot prone position का मतलब क्या है, पहले आप इसकी इमेज देख लीजिए। This is, ये जो ये बच्चा आपको उल्टा लेटा हुआ दिख रहा है प्रोन पोजीशन में, तो ये हमारी मेनली क्या है पाइवोट प्रोन पोजीशन है। सो पाइवोट प्रोन पोजीशन में मेनली क्या होता है, जो हमारी अब जैसे मैंने सुपाइन विड्रॉल पोजीशन में बताया था, इसके अंदर जो पेशेंट है वो ऑलरेडी एक्सटेंशन पोजीशन में है, हमें उसको फ्लेक्शन पोजीशन में लेके आना है।
पाइवोट प्रोन पोजीशन में क्या है कि जो चाइल्ड है या जो पेशेंट है वो मेनली फ्लेक्स पोजीशन में है, हमें उसको एक्सटेंशन पोजीशन के अंदर लेके आना है। तो अगर पेशेंट की पेशेंट को एक्सटेंशन पोजीशन में लेके आना है तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, उसकी एक्सटेंसर मसल्स को मेनली एक्टिवेट करते हैं या उनको स्ट्रेंथन करते हैं, जिससे वो क्या है एक्सटेंशन पोजीशन में काफ़ी आसानी से आ सकता है। अब जो पाइवोट प्रोन पोजीशन है ये क्यों हेल्पफुल होती है? अगर पाइवोट प्रोन पोजीशन आ रही है तो उसी के बाद जो चाइल्ड होता है या जो पेशेंट है वो सिटिंग में जा सकता है और स्टैंडिंग में जा सकता है। अगर कोई भी चाइल्ड या पेशेंट पाइवोट प्रोन पोजीशन को अटेन नहीं कर पा रहा है तो वो फर्दर सिटिंग या स्टैंडिंग नहीं कर पाएगा। तो ये देखिए एक ओंटोजेनिक सीक्वेंस है कि पाइवोट प्रोन पोजीशन अटेन कर पा रहा है तभी वो सिटिंग और स्टैंडिंग में जा पाएगा। अगर वो पाइवोट प्रोन पोजीशन अटेन नहीं कर पा रहा तो सिटिंग और स्टैंडिंग वो अटेन नहीं कर पाएगा। और साथ साथ में ये किस पेशेंट के अंदर रिकमेंड की जाती है? चाइल्ड के अंदर जिनके अंदर सिमेट्रिकल टोनिक नेक रिफ्लेक्स में दिक्कत होती है, हम मेनली उसके अंदर ये मेनली जो पोजीशन है वो रिकमेंड करते हैं। देन जो हमारी फोर्थ पोजीशन होती है वो होती है नेक को कॉन्ट्रैक्शन। नेक को कॉन्ट्रैक्शन का मतलब क्या है, पहले हम इसकी इमेज देख लेते हैं। ये देखिए नेक को कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है इसके अंदर जो चाइल्ड है वो। तो नेक को कॉन्ट्रैक्शन में मेनली क्या होता है, जो चाइल्ड की नेक होती है, जो पेशेंट की नेक होती है, इसके अंदर हमारी जो भी मसल्स होती है, जो कि फ्लेक्सार मसल्स है या एक्सटेंसर मसल्स है, हम उन दोनों मसल्स को एक्टिवेट करते हैं। नेक को कॉन्ट्रैक्शन में क्या है, जो चाइल्ड की मसल्स होती है फ्लेक्सर और एक्सटेंसर, उन दोनों को मेनली हम क्या करते हैं, एक्टिवेट करते हैं, जिसके थ्रू जो पेशेंट है वो अपनी नेक को कंट्रोल कर सकता है। और नेक को कंट्रोल करने के बाद में क्या होता है, वो काफ़ी मतलब काफ़ी हेल्प हो जाती है उसको, नेक को टर्न कर सकता है, फ्लैक्स कर सकता है, ठीक है, रोटेट कर सकता है। तो मेनली नेक को कॉन्ट्रैक्शन में मेनली क्या होता है कि चाइल्ड की फ्लेक्सर्स और एक्सटेंसर मसल्स जो नेक की होती है हम उनको एक्टिवेट करते हैं। देन हमारा नेक्स्ट आता है प्रोन ऑन एल्बो। अब प्रोन ऑन एल्बो की इमेज देखो तो ये देखिए जो चाइल्ड है वो उल्टा है और एल्बोज के ऊपर है। सो प्रोन ऑन एल्बो में मेनली क्या होता है, अब पेशेंट जब जो पेशेंट है या चाइल्ड है वो उल्टा करेंगे, उल्टा उसके फिर एल्बो पे उसको वेट देंगे। तो इसके अंदर मेनली क्या होता है कि जो वेट बियरिंग है वो मेनली जो पेशेंट या चाइल्ड है वो एल्बो से क्या है करना स्टार्ट कर देता है। अब इस पोजीशन का बेनिफिट क्या होता है, अगर कोई भी चाइल्ड या कोई भी पेशेंट इस पोजीशन को अटेन कर सकता है तो इस पोजीशन में आने के बाद में उसको सराउंडिंग्स का बेटर व्यू मिलेगा, मतलब वो चारों तरफ देख सकता है। बाकी इससे पहले जो मैंने आपको पोजीशन बताई इसके अंदर वो चारों तरफ इतनी आसानी से नहीं देख सकता, पर अगर पेशेंट प्रोन ऑन एल्बो पोजीशन में आ जाता है तो वो क्या है चारों तरफ अच्छे से देख सकता है, ठीक है। अब ये जो पोजीशन है ये हम किन पेशेंट्स के अंदर मेनली रिकमेंड करते हैं, जिनके अंदर स्कैपुला या फिर जो ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट है उनका कंट्रोल नहीं है, स्कैपुला और ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट का कंट्रोल एब्सेंट है, या जिन भी पेशेंट्स में बैलेंस की दिक्कत होती है उनके अंदर मेनली हम प्रोन ऑन एल्बो जो पोजीशन है वो अटेन कर सकते हैं। प्रोन ऑन एल्बो पोजीशन में डिफरेंट डिफरेंट एक्सरसाइजेज वगैरह भी होती है, हम इसके अंदर पेशेंट के अंदर वो भी डेवलप कर सकते हैं। वो फंक्शनल री एजुकेशन के अंदर मेनली आएगा, वो हम उस वहाँ पे पढ़ेंगे। अभी आप सिर्फ इतना ध्यान दीजिए कि prone on elbow position mainly जो एल्बोज है, एल्बोज पे वेट बियर कराने में हेल्प करती है। ये देखिए एल्बो पे वेट आया हुआ है बॉडी का। देन सराउंडिंग का बेटर व्यू देखने को मिलता है, साथ साथ में स्कैपुला और ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट के ऊपर कंट्रोल आ जाता है और बैलेंस में भी हेल्प होती है। देन हमारी जो नेक्स्ट पोजीशन आती है वो है क्वाड्रिपॉड पोजीशन। जो क्वाड्रिपॉड पोजीशन होती है इसकी आप इमेज देखिए पहले, जो ये कैमल पोजीशन आप कह सकते हैं, कैट कैमल पोजीशन, ये मेनली क्या है, क्वाड्रिपॉड पोजीशन होती है। तो क्वाड्रिपॉड पोजीशन के अंदर मेनली क्या होता है, हम जो शोल्डर है और जो हिप गर्डल मसल्स होती है उनको मेनली एक्टिवेट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये हमारा जो शोल्डर की मसल्स है वो भी एक्टिवेट है और जो हिप गर्डल मसल्स है वो भी मेनली यहाँ पे क्या है, एक्टिवेट है। तो जो हमारी क्वाड्रिपॉड पोजीशंस होती है इसके अंदर हम शोल्डर और हिप गर्डल मसल्स को मेनली क्या है, एक्टिवेट करते हैं। ये भी बैलेंस ट्रेनिंग में हेल्प करती है। और क्रॉलिंग, मतलब इस चाइल्ड या फिर पेशेंट अगर एक बार इस पोजीशन में आ जाए तो वो आगे क्रॉल करके जा सकता है। तो क्वाड्रिपॉड पोजीशन इसलिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। फर्दर क्वाड्रिपॉड के अंदर काफ़ी सारी एक्सरसाइज होती है, दो तो मैंने आपको अभी बता दी कैट कैमल एक्सरसाइज। तो ये ये सारा जो टॉपिक है ये फंक्शनल री एजुकेशन का टॉपिक है। देन हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो होता है स्टैंडिंग। स्टैंडिंग में मेनली क्या होता है, एक बार पेशेंट जब क्वाड्रिपॉड पोजीशन में आ जाता है उसके बाद में उसको स्टैंड होने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, उसके बाद में वो स्टैंड हो सकता है, खड़ा हो सकता है। अब खड़े होने के लिए वहाँ पे उसकी ट्रंक में भी अच्छी स्टेबिलिटी होनी चाहिए, उसकी अपर और लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के अंदर भी काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी होनी चाहिए। और यहाँ पे जब एक बार पेशेंट स्टैंड हो जाता है तो उसके बाद में हम क्या करते हैं, जो उसके अपर एक्सट्रीमिटी होती है, जो हाथ होते हैं उनको फ्री छोड़ देते हैं ताकि वो अपने हाथ से किसी ऑब्जेक्ट को भी कैरी कर सके और साथ साथ में उसका बैलेंस भी मेंटेन हो सके। तो ये देखिए ये ऑन्टोजेनिक सीक्वेंस है। अगर हम किसी एक, अगर सपोज कीजिए पेशेंट रोल ओवर इस यहाँ पे है, इस पोजीशन में है, तो हम रोल ओवर पोजीशन से डायरेक्ट नेक को कॉन्ट्रैक्शन पे तो नहीं जा सकते ना। यह एग्जांपल यहाँ पे आपको बेटर समझ में आएगा। Patient prone on elbow position he attain कर सकता है अभी। अब प्रोन ऑन एल्बो से हम डायरेक्ट स्टैंडिंग पोजीशन में तो नहीं जाएंगे ना, क्योंकि पेशेंट कर ही नहीं पाएगा। हमें प्रोन प्रोन ऑन एल्बो से पहले पेशेंट को क्वाड्रिपॉड पोजीशन के अंदर लेके आना होगा। क्वाड्रिपॉड पोजीशन में आने के बाद में एक बार पेशेंट ये पोजीशन अच्छे से अटेन करने लग जाए, ये एक्सरसाइजेज करनी स्टार्ट कर दे, उसके बाद में हम उसको स्टैंडिंग पे लेके आएंगे ताकि पेशेंट की जो बैलेंस है या फिर पेशेंट की जो मसल्स है वो अच्छे से मेंटेन हो सके, वो स्ट्रेंथ मेंटेन कर सके, ठीक है। देन हमारा एक बार वापस देख लीजिए, दिस इज फर्स्ट जो हमारी पहली थी सुपाइन विड्रोल, देन ये रोल ओवर, ठीक है, देन यहाँ पे pivot prone, then neck co contraction, then यहाँ पे prone on elbow, quadruped position and this is standing position. Then जो दूसरा ऑन्टो, ये देखिए जो दूसरा हमारा ऑन्टोजेनिक सीक्वेंस का पॉइंट है that is vital function sequence. So vital function sequence में हमारे कौन कौन से सीक्वेंस आते हैं, that is inspiration, expiration, sucking, sucking करना, देन लिक्विड्स को स्वेलो करना, देन डिफरेंट डिफरेंट वॉइसेज निकालना, मतलब क्लियरली बोल नहीं बोल नहीं रहा जो पेशेंट है या बच्चा है वो क्या है, डिफरेंट डिफरेंट वॉइस निकालता है। देन जो सॉलिड फूड होता है उसको स्वेलो करना और एंडिंग में जो बोलना, स्पीच क्या होता है हमारा एंडिंग में आता है, तो ये हमारे वाइटल फंक्शन सीक्वेंस होते हैं। देन हमारे अप्रोप्रिएट सेंसरी स्टिमुलस। अब रूड ने हमें कहा था कि हमें कोई भी अगर डिजायर्ड मस्कुलर रिस्पॉन्स चाहिए, अगर हमें कोई भी मस्कुलर रिस्पॉन्स चाहिए तो उसके लिए हमारी बॉडी में चार टाइप के रिसेप्टर्स होते हैं जो कि मेनली हमें स्टिमुलेट करने पड़ते हैं। यह चार टाइप के रिसेप्टर कौन-कौन से होते हैं? That is proprioceptive receptors, extero receptors, vestibular receptors and special sense organs. इन चारों के बारे में हम अलग से अलग से डिस्कस करेंगे हमारी आगे आने वाली वीडियोस के अंदर। तो मेनली अभी आप इतना याद रखिए कि हमारी बॉडी में चार टाइप के रिसेप्टर्स होते हैं जो कि मेनली हमें स्टिमुलेट करने होते हैं। That is proprioceptive receptors, exteroceptive receptors, vestibular receptors and special sense organs. So अब हमारे यहाँ पे आता है मैनिपुलेशन ऑफ एएनएस, मतलब ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम को कैसे मैनिपुलेट कर सकते हैं हम। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम में मेनली दो टाइप के सिस्टम्स आते हैं, that is parasympathetic nervous system and sympathetic nervous system. तो आपको फैसिलिटेशन और इनिबिटरी टेक्निक को समझने से पहले ये पता होना चाहिए कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में मेनली हम कब कब स्टिमुलाई देते हैं। तो देखिए, अगर कोई पेशेंट है, वेट अ मिनट, सपोज कीजिए कोई पेशेंट है और वो हाइपर एक्टिव है, हमें उसे रिलैक्स करवाना है। अगर पेशेंट हाइपर एक्टिव है, हमें उसे रिलैक्स करवाना है, तो वहाँ पे हम उसे पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलाई मेनली देंगे, मतलब इनिबिटरी स्टिमुलाई देंगे। फॉर एग्जांपल, पेशेंट की कोई मसल स्पाज्म में गई हुई है और हमें उसे रिलीज करवाना है, रिलैक्स कराना है, तो हम वहाँ पर पैरासिम्पैथेटिक जो नर्वस स्टिमुलाई होते हैं वो देते हैं, जिसकी जो उसकी मसल होती है वो रिलैक्स हो जाती है। देन अगर कोई पेशेंट इनएक्ट की जो मसल्स है वो इनएक्टिव है और हमें उसे एक्टिवेट कराना है, हमें उसे स्टिमुलेट करना है, हमें उसे फैसिलिटेट करना है, तो हम वहाँ पे क्या है सिंपैथेटिक जो स्टिमुलाई होता है वो देते हैं। मतलब पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलाई कब देते हैं? अगर हमें किसी चीज़ को इनिबिट कराना है, और सिंपैथेटिक स्टिमुलाई कब देते हैं? जब हमें किसी चीज़ को फैसिलिटेट करवाना है। तो ये मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे अच्छे तरीके से। अब देखिए, सिंपैथेटिक जो स्टिमुलाई होता है वो हम कैसे कैसे देते हैं? वो हम आइसिंग के थ्रू दे सकते हैं, वो हम अनप्लेजेंट स्मेल के थ्रू दे सकते हैं, वोकल कमांड्स के थ्रू दे सकते हैं, या फिर फ्लैशिंग लाइट्स के थ्रू भी दे सकते हैं। और जो पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलाई होते हैं वो कैसे देते हैं? रिदमिकल रॉकिंग के थ्रू दे सकते हैं, सॉफ्ट वॉइस के थ्रू दे सकते हैं, नेचुरल वार्मथ देंगे तो उसके थ्रू भी हम पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलाई मेनली दे सकते हैं। ठीक है, अगर हम जो हैंड की पाम होती है, फिट होता है या फिर जो एब्डोमेन होता है उन पे कॉन्टैक्ट करेंगे तो उसके थ्रू भी क्या है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस स्टिमुलाई मेनली क्या है पेशेंट को दिया जाता है। तो मतलब सिंपैथेटिक नर्वस स्टिमुलाई हम कब दे रहे हैं? अगर हमें पेशेंट को मेनली क्या करना है, एक्टिवेट करना है, फैसिलिटेट करना है। और पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलाई कब देते हैं? अगर हमें पेशेंट को इनिबिट करना है तो। अब देखिए यहाँ पे ट्रीटमेंट प्लान कैसे बनाएंगे। कोई भी पेशेंट हमारे पास आ रहा है, उसका ट्रीटमेंट प्लान हम कैसे बनाएंगे? सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि जो ट्रीटमेंट प्लान है वो हर पेशेंट का सेम नहीं होता, हर पेशेंट का ट्रीटमेंट प्लान अलग होता है on the basis of their type of body, या फिर हर पेशेंट की जो कॉम्प्लिकेशंस होती है हर एक कंडीशन की वो अलग अलग होती है। ज़रूरी नहीं है कि मेरे अंदर सेरेब्रल पाल्सी है और किसी और पेशेंट पे भी सेरेब्रल पाल्सी है तो दो पेशेंट की जो सिम्टम्स है या फिर कॉम्प्लिकेशंस है वो सेम मिलेगी और डिफरेंट मिलेगी दोनों की कॉम्प्लिकेशंस, कुछ एक सिम्टम सेम मिल सकते हैं। तो उसी अकॉर्डिंग जो हमारे ट्रीटमेंट प्लान है वो भी डिफरेंट होगा उन दोनों पेशेंट्स के लिए।
अब अगर हमें ट्रीटमेंट प्लान सेट करना है तो हम पेशेंट की जो मसल्स है उनकी टोन को देखेंगे कि जो हमारी टारगेट मसल है उसकी टोन क्या है, टोन ज़्यादा है कम है, उसी बेस पे तो हम हमारा फैसिलिटेटरी या इनिबिटरी जो स्टिमुलाई है वो देंगे ना पेशेंट को। तो सबसे पहले हमें उसकी टोन डिस्ट्रीब्यूशन को क्या है चेक करना पड़ेगा। बाद में उसका ऑन्टोजेनिक सीक्वेंस चेक करना पड़ेगा कि मतलब पेशेंट की जो मोटर कंट्रोल है, डेवलपमेंट है, वो कौन से लेवल पे है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर पेशेंट का दो लेवल पे है तो हमें उसे तीन लेके जाना है, हम उसे एक मिस भी नहीं करेंगे, दो से चार भी नहीं जाएंगे, दो से हम क्या है तीन ही जाएंगे। तो current level of motor control या current level of motor development भी पेशेंट का हम क्या है यहाँ पे चेक करेंगे। Then जो हमारा ट्रीटमेंट प्लान है वो पेशेंट की नीड्स के अकॉर्डिंग सेट होगा कि पेशेंट को नीड क्या है, कौन सी मूवमेंट में दिक्कत आ रही है, उसके अकॉर्डिंग हम जो हमारा ट्रीटमेंट प्लान है उसको सेट करेंगे। अब जो हमारा ट्रीटमेंट प्लान है वो टाइम टू टाइम एडजस्ट होना चाहिए। मतलब पेशेंट हमारे पास आया, हमने उसकी कंडीशन और कॉम्प्लिकेशंस को देख के एक ट्रीटमेंट प्लान बना दिया। अब उस ट्रीटमेंट प्लान से पेशेंट को फ़ायदा नहीं हो रहा या फिर बहुत कम फ़ायदा फ़ायदा हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, कुछ टाइम बाद हमें लगेगा कि जब पेशेंट को रिलीफ नहीं हो रहा तो हम हमारा जो ट्रीटमेंट प्लान है उसको चेंज कर देंगे। तो हमें टाइम टाइम पे हमारे पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से हमारा जो ट्रीटमेंट प्लान है उसको एडजस्ट करते रहना चाहिए। Then हम हम पहले बात करते हैं facilitatory techniques की। Facilitatory techniques का मतलब क्या है कि सपोज कीजिए पेशेंट हाइपोटोनिया में है, मतलब उसकी मसल वीक है, तो उस कंडीशन में हमें उसकी मसल्स को स्ट्रॉन्ग करना है, फैसिलिटेशन करना है, तो हम यहाँ पे सिंपैथेटिक जो स्टिमुलाई है वो देंगे, जिससे जो पेशेंट की मसल है वो स्ट्रॉन्ग होगी, उनमें स्ट्रेंथ आएगी और वो हाइपोटोनिया से बाहर आ जाएगा, मसल वीकनेस कम हो जाएगी पेशेंट की। तो अब इसके अंदर मैंने आपको बताया सबसे पहला जो हमारा पॉइंट होता है वो है लाइट मूविंग टच। हम पेशेंट को कैसे स्टिमुलाई दे सकते हैं। अब लाइट मूविंग टच में मेनली हम क्या करते हैं, पेशेंट अपनी पोजीशन में है, हम क्या करेंगे, हम फिंगर्स, हमारी फिंगर्स या फिर जो ब्रश आते हैं काफ़ी पतले पतले, उसके अंदर हेयर ब्रश, हेयर्स होते हैं, तो हम कैमल हेयर ब्रश या फिर हमारी फिंगर्स के थ्रू क्या कर सकते हैं, उसको पेशेंट को स्टिमुलाई मेनली दे सकते हैं। अब इसके लिए हमें सबसे पहले क्या देखना पड़ेगा, हमें हमारी डर्मेटोम को देखना पड़ेगा। अब सपोज जैसे कि मैंने आपको बाइसेप्स से बताया था, सपोज कीजिए पेशेंट की जो बाइसेप्स मसल है वो हाइपोटोनिक है, ठीक है, उसके अंदर टोन कम है, बाइसेप्स मसल वीक है पेशेंट की। अब बाइसेप्स मसल को जैसा मैंने आपको पहले बताया है, बाइसेप्स मसल को स्टिमुलाई, स्टिमुलेट करने के लिए हमें उसके ऊपर डर्मेटोम को देखना होगा। बाइसेप्स मसल के ऊपर की जो स्किन है वो सी फाइव डर्मेटोम से मेनली क्या है, सप्लाई होती है। तो अगर हमें बाइसेप्स मसल को स्टिमुलेट करना है तो हम वहाँ पे क्या करेंगे, जो सी फाइव डर्मेटोम उस, उसके ऊपर की जो स्किन है उसको मेनली स्टिमुलेट करेंगे। जब हम उसके ऊपर की स्किन को स्टिमुलेट करेंगे तो जो बाइसेप्स है अपने आप स्टिमुलेट होएगी और हमें क्या देखने को मिलेगा, एल्बो फ्लेक्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने आपको एक एग्जांपल के थ्रू मेनली बताया है। अब यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया हुआ है ट्राइसेप्स का। अब ट्राइसेप्स के जो ऊपर की स्किन होती है वो मेनली सी सेवन डर्मेटोम से मेनली सप्लाई होती है, ठीक है। तो अगर हमें ट्राइसेप्स को स्टिमुलेट करना है तो हमें सी सेवन डर्मेटोम को स्टिमुलेट करना पड़ेगा, जिससे क्या होगा, हमारा एल्बो का एक्सटेंशन होएगा, है ना। तो अब देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, सी सेवन डर्मेटोम को चूज़ करते हैं, मतलब ट्राइसेप्स के ऊपर की जो स्किन है उसको चूज़ करते हैं और वहाँ पे हमारे फिंगर से या फिर जो हमारा कैमल हेयर ब्रश होता है उसके थ्रू हम क्या करेंगे, बिल्कुल लाइट मूविंग टच, मतलब बिल्कुल लाइट, ये एक एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ, बिल्कुल ही लाइट टच, बिल्कुल ही सॉफ्ट हैंड से हम क्या करेंगे वहाँ पे थ्री टू फाइव रैप्स देंगे, ठीक है। जब हम वहाँ पे बिल्कुल लाइट टच से फिंगर टिप से थ्री टू फाइव रैप्स देंगे तो वहाँ पे क्या है, जो वो डर्मेटोम है वो मेनली क्या है, स्टिमुलेट होगा। और अब जब वो हम तीन से पाँच रैप्स देंगे वहाँ पे वो स्टिमुलेट होगा, तो जब वो स्टिमुलेट हो रहा होता है तो उस टाइम हमें क्या है वहाँ पे तीस सेकंड का ब्रेक लेना होता है और वेट करना होता है कि जो मसल है मसल वहाँ पे रिस्पॉन्ड करे, मतलब हमारे जो एल्बो एक्सटेंशन है वो आए। तो मतलब हमने तीन से पाँच बार वहाँ पे रैप्स, तीन से पाँच रिपीटिशंस दी उस एरिया में, और देन हम तीस सेकंड का वेट करते हैं ताकि जो मसल है मसल वहाँ पे रिस्पॉन्ड कर सके। और उस टाइम पे हम पेशेंट को कोई ना कोई एक ऐसी एक्टिविटी करने के लिए कहते हैं जो कि मेनली काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी, ठीक है, जिससे जो हमारी फैसिलिटेशन है वो हो सके। और इसके अंदर जो फिंगर्स होती है वो मेनली हम अपवर्ड डायरेक्शन के अंदर मूव करते हैं। फॉर एग्जांपल बाइसेप्स है तो ये ऊपर की तरफ हम बिल्कुल ऐसे मूव करेंगे लाइट लाइट टच से। तो लाइट मूविंग टच में मैंने आपको क्या बताया, इसके अंदर हम हमारी फिंगर्स का यूज़ कर सकते हैं, हम कैमल हेयर ब्रश का यूज़ कर सकते हैं। जो भी मसल सपोज करें बाइसेप्स मसल को हमें स्टिमुलेट करना है तो हम सी फाइव डर्मेटोम को चूज़ करेंगे। सी फाइव डर्मेटोम जो स्किन है वहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारे फिंगर्स के through five three to five times ऊपर की तरफ बिल्कुल हल्के हाथों से रिपीटिशंस करेंगे और बाद में थर्टी सेकंड का ब्रेक लेंगे, मसल को टाइम देंगे रिस्पॉन्ड होने का। और जब वो मसल रिस्पॉन्ड हो रही होगी तो हम उस टाइम में पेशेंट को कुछ एक्टिविटी करने के लिए कहेंगे जिसके थ्रू क्या होगा, जिसके थ्रू वो जो मूवमेंट है वो काफ़ी आसानी से हो सकेगी। और फिर हम क्या है उसको वापस से थ्री टू फाइव रैप्स फिर से तीस सेकंड के बाद में फिर से उसको क्या है स्टिमुलेट करना स्टार्ट कर देंगे। देन जो हमारी सेकंड टेक्निक है वो है fast brushing technique. Fast brushing technique में मेनली क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको लाइट मूविंग टच बताया था, ये भी बिल्कुल वैसा ही है, बट इसके अंदर हम क्या करते हैं, थोड़ा जो ब्रशिंग है उसको फास्ट करते हैं। उसके अंदर तो बिल्कुल लाइट टच करके आराम आराम से कर रहे थे, इसके अंदर हम जो ब्रशिंग है उसको फास्ट फास्ट करते हैं, जिसके थ्रू क्या होता है जो सेंसरी इन्फॉर्मेशन होती है वो इंप्रूव होती है और जो पेशेंट के कॉन्शियसनेस है वो काफ़ी अच्छा डेवलप होता है। तो पहला आपको बताया मैंने लाइट मूविंग टच, दूसरा है फास्ट ब्रशिंग टेक्निक। अब जो थर्ड है वो है हमारी ए आइसिंग है, इसको हम क्या कहते हैं, क्विक आइसिंग भी कहते हैं। अब इसके अंदर हम क्या करते हैं, आइस क्यूब का यूज़ करते हैं। एक आइस क्यूब लेते हैं हम, आइस क्यूब को हम डायरेक्ट हाथों से नहीं पकड़ते, नहीं तो बर्न हो सकता है। आइस क्यूब को हम एक क्लॉथ के थ्रू क्या है पकड़ते हैं और फिर पेशेंट की जो टारगेट मसल है, फॉर एग्जाम्पल बाइसेप्स का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं, पेशेंट की जो टारगेट मसल है उसके ऊपर मेनली अप्लाई करते हैं। मतलब मसल के ऊपर तो अप्लाई नहीं कर सकते डायरेक्ट हम मसल के, जैसे ये roods कहती है कि हमें सेंसरी स्टिमुलस देना है, तो उस मसल के ऊपर जैसे सी फाइव डर्मेटोम जो स्किन है, स्किन के ऊपर मेनली हम अप्लाई करते हैं और वहाँ पे स्वाइप करते हैं, आइस को ऐसे स्वाइप करते हैं क्विक, काफ़ी क्विकली आइस को स्वाइप करते हैं और हर तीन स्वाइप के बाद में हम क्या करते हैं, वहाँ पे जो पानी है उसको साफ करते जाएंगे और पेशेंट को एक्टिविटी करने के लिए कहते जाएंगे कि जैसे एल्बो फ्लेक्शन, तो एल्बो फ्लेक्शन करने के लिए हर तीन स्वाइप में हम क्या है पेशेंट को कहते रहेंगे, ठीक है, जिससे क्या होगी उसकी जो मसल होएगी बाइसेप्स वो मेनली क्या है फैसिलिटेट होगी।
सो ये हमारी ए आइसिंग टेक्निक, जिसके अंदर हम एक आइस क्यूब का यूज़ करते हैं और जो पेशेंट की मसल के ऊपर जो स्किन है उसके ऊपर क्विक आइसिंग करते हैं और हर तीन स्वाइप के बाद हम क्या है वहाँ पे जो पानी है उसको क्लियर कर देते हैं और पेशेंट को एक पर्पसफुल मूवमेंट करने के लिए कहते हैं। देन हमारी जो फोर्थ टेक्निक होती है वो होती है सी आइसिंग। सी आइसिंग मेनली क्या होती है, सी आइसिंग किस लिए यूज़ की जाती है, मेनली जो हमारी पोस्चरल या फिर जो एंटी ग्रेविटी मसल्स होती है उनको एक्टिवेट करने के लिए मेनली क्या है ये यूज़ की जाती है। मतलब किन मसल्स को, जो हमारी पोस्चरल मसल्स होती है या फिर जो एंटी ग्रेविटी मसल्स होती है उनको एक्टिवेट करने के लिए, जो हमारी मेनली बॉडी की एक्सटेंसर मसल्स होती है वो हमारी पोस्चर कंट्रोल करने में हेल्प करती है। तो जो हमारी पोस्चरल मसल्स होती है, एंटी ग्रेविटी मसल्स होती है, उनको एक्टिवेट करने में जो हमारी सी आइसिंग टेक्निक होती है वो हेल्प करती है। अब किसी पेशेंट के अंदर अगर जो हेड कंट्रोल है वो काफ़ी ज़्यादा पुअर है या फिर पेशेंट अच्छे से बैठ नहीं पा रहा है, ठीक है, तो उसका मतलब क्या है कि पेशेंट अपने पोस्चर को मेंटेन नहीं कर पा रहा है, तो इस उस कंडीशन में हम इस टेक्निक को क्या है यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर हम सेम उस पिछली ए आइसिंग की तरह एक आइस क्यूब का यूज़ करते हैं और हमारे डिज़ायर्ड डर्मेटोम पे मेनली क्या है अप्लाई करते हैं। और उसके अंदर हम क्या है इसके अंदर एक डाउनवर्ड प्रेशर अप्लाई करते हैं जो कि मेनली तीन मिनट के लिए लगाया जाता है। उसके अंदर तो हम क्विक आइसिंग कर रहे हैं, तीन क्विक आइसिंग की देन क्लियर किया, देन तीन क्विक आइसिंग की। इसके अंदर हम क्या है तीन मिनट तक कांस्टेंट क्या है डाउनवर्ड प्रेशर लगाते हैं वाइस जो मेनली हमारे डर्मेटोम है उसके ऊपर रखे, ठीक है। और इससे क्या होता है जो हमारे सी फाइबर्स होते हैं, जो कि अब सी फाइबर्स पे हम तीन मिनट के लिए क्यों रखते हैं, क्योंकि सी फाइबर्स जो होते हैं वो स्लो फाइबर्स होते हैं। तो जब हम वहाँ पे प्रेशर अप्लाई करते हैं तब जाके जो सी फाइबर्स है वो स्टिमुलेट होते हैं। तो यहाँ पे हम तीन फाइव तीन मिनट तक रखते हैं, जिसके थ्रू जो हमारे सी फाइबर्स होते हैं वो मेनली स्टिमुलेट होते हैं। और इसके थ्रू हमारी जो पेशेंट है, पेशेंट के अंदर मेंटल अलर्टनेस क्या होती है बढ़ती है, और साथ साथ में जो ग्रेविटी मसल्स होती है उनकी जो टोन होती है एंटी ग्रेविटी मसल्स की इंक्रीज होती है। सो ए आइसिंग और सी आइसिंग में आपको फ़र्क समझ में आ गया होगा। ए आइसिंग के अंदर हम आइस क्यूब लेके क्विक स्वाइप करते हैं, हर तीन स्वाइप बाद क्लियर करते हैं पानी को और पेशेंट को एक मूवमेंट करने के लिए कहते हैं, और इसके थ्रू ए फाइबर्स मेनली क्या है स्टिमुलेट होते हैं। सी आइसिंग के थ्रू सी फाइबर्स स्टिमुलेट होते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा स्लो फाइबर्स होते हैं, इसलिए हम यहाँ पे क्या है आइस क्यूब को एक जो डिजायर्ड टारगेटेड डर्मेटोम है उसके ऊपर प्लेस करके तीन मिनट तक डाउनवर्ड प्रेशर अप्लाई करते हैं, जिसके थ्रू पेशेंट की जो मेंटल अलर्टनेस होती है वो इंक्रीज हो जाती है। देन हमारी जो नेक्स्ट टेक्निक आती है वो होती है वाइब्रेशन। इसके अंदर हमारे इस टेक्निक में मेनली हमारे पास क्या होता है, काफ़ी सारा इलेक्ट्रिकल वाइब्रेशन, हम पेशेंट को मेनली इस टेक्निक के थ्रू इलेक्ट्रिकल वाइब्रेशन देते हैं। वाइब्रेशन की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, एक सेकंड के अंदर सौ से दो सौ साइकिल्स मेनली हम क्या है वाइब्रेशन की देते हैं पेशेंट को। और कहाँ पे देते हैं, जो हमारा डिजायर्ड डर्मेटोम होता है, जिस मसल को हमें स्टिमुलेट करना है उसके ऊपर का जो डर्मेटोम है वहाँ पे हम मेनली क्या है ये सौ से दो सौ साइकिल्स पर सेकंड के हिसाब से वाइब्रेशन देते हैं, जिसके थ्रू हमें क्या होता है एक जो डिजायर्ड मायोटोमल रिस्पॉन्स होता है वो देखने को मिलता है। और वाइब्रेशन जो होता है वो एक से दो मिनट से ज़्यादा नहीं होता। अगर वाइब्रेशन एक या दो मिनट से ज़्यादा होगा तो वहाँ पे एक बहुत ज़्यादा अमाउंट में हीट और फ्रिक्शन प्रोड्यूस हो जाएगी स्किन के अंदर, जिसकी वजह से पेशेंट को इंजरी के भी चांसेस रहते हैं। So that's it for today's lecture, and if you like the video then press the like button and share with your friends to make them learn. और इसकी नेक्स्ट वीडियो हम जल्दी अपलोड करेंगे जिसके अंदर हम कंप्लीट इनहिबिटरी टेक्निक्स का डिस्कस करेंगे। So thank you.